Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं vincy premier league t10 match जो कि खेला जाएगा Grenadines Divers versus Botanical Garden Rangers. क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी बेस्ट स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सब पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो vincy premier league आज से स्टार्ट हो रहा है। सो ये जो टी टेन का टूर्नामेंट है ये one of the best T ten का टूर्नामेंट माना जाता है, क्योंकि क्वालिटी यहाँ की इस आ, इन टूर्नामेंट की काफी अच्छी होती है as compare to other T ten matches. So अगर आप लोग नए हैं सो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, क्योंकि सर्च करके मत जुड़ना, फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ये मैंने ग्रैंड लीग के लिए भी एक स्पेशल वीडियो बनाई हुई है, ये जरूर देख लेना, आपको बहुत फायदा मिलेगा इस वीडियो से। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बात करते हैं वेन्यू की। सो आर्नोस वेल ग्राउंड में मैचेस खेले जाने वाले हैं। सो यहाँ पे मैं बता दूं कि स्पिनर्स को मदद मिलती है, लेकिन अभी क्योंकि स्टार्ट है सो उतनी मदद नहीं मिलेगी। सो आपको एक अच्छा बैटिंग ट्रैक देखने को मिलना चाहिए, लेकिन जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ेगा सो स्पिनर्स का रोल जो है वो इंपॉर्टेंट बढ़ जाता है। बात करते हैं प्रोबेबल प्लेइंग 11 की। सो यहाँ पर शैलो ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं, यहाँ पर हुपर के साथ, फिर केटो हैं, शैम ब्राउन है, वेरिकन है, कोडी हॉर्न, केविन अब्राहम, डेंजल होइट, स्ट्रो, ब्रेक्सी ब्राउन और वाइली आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बोटेनिकल गार्डन रेंजर्स की तरफ से सलवान ब्राउन ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं फ्लेचर के साथ, वेन हार्पर हैं, केटॉय हैं, एलेक्स सैम्यूल हैं, डेनवर हैं, यहाँ पर पोप हैं, कैजरिक विलियम्स हैं, लैरी एडवर्ड्स हैं, किमाली विलियम्स हैं और रेजीन ब्राउनी आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर Fan2play ला रहा है इस, इस आईपीएल में लीडर बोर्ड, जिसमें टॉप विनर्स को, चार विनर्स को मिलेगा T twenty world cup final Australia में देखने का मौका। सो अगर आप लीडर बोर्ड खेलते हैं सो आप Fan2play का ये लीडर बोर्ड जरूर खेल सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE या का रेफर कोड है, सो उसके थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं ग्रेनेडीन्स डाइवर्स की। सो यहाँ पर देखो इस बार जो है टीम काफी चेंजेस हुए हैं। तो यहाँ पर इनके पास ना काफी सारे ओपनर्स हैं। तो यहाँ पर शैलो ओपन कर सकते हैं जो विकेट कीपर भी हैं। अभी तक ये काफी अच्छे हैं। इनका अगर आप एवरेज भी देखो टी टेन में जो है तीस का है, जो काफी अच्छा होता है, टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और इनिंग्स बनाकर अच्छी खेल लेते हैं। यहाँ पर इनकी जगह चाहे तो टीम शैम ब्राउन, जिन्होंने आ, कुछ सीजन में ओपन भी किया है, उनसे भी ओपनिंग कराई जा सकती है शैलो की जगह, या फिर इवन हुपर को वन डाउन करके आप शैम ब्राउन से भी टीम ओपन करा सकती हैं। आसिफ हुपर की बात करें तो दो ओवर अपफ्रंट डालते हैं और फिर यहाँ पर ओपन या वन डाउन करेंगे। सो, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बेस्ट चॉइस रहेगी स्मॉल लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन की। रोनाल्ड केटो की बात करें यार ये प्लेयर बहुत तगड़ा है, ये अगर आप इसको रेगुलर कैप्टन बनाते हो ये आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकता है, क्योंकि ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, लेकिन बहुत तगड़ा खिलाड़ी है, बहुत तगड़ा हिटर भी है। सो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, स्मॉल लीग में होना चाहिए और आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं और इवन स्मॉल लीग में रिस्क लेना है तो आप उसमें भी ट्राई कर सकते हैं। शैम ब्राउन की बात करें तो अगर ये ओपन करते हैं सो इंपॉर्टेंट होंगे, आ, अच्छी बैटिंग करते हैं, ताबड़तोड़ खेलते हैं, सो एक डिसेंट पिक आपके लिए बन जाते हैं। वेरिकन की बात करें, अरविंद वेरिकन की, सो ज़्यादा कुछ खास इनका रिकॉर्ड नहीं रहा है, प्लस ये मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। सेम है कोडी हॉर्न का, कोडी हॉर्न वैसे टॉप ऑर्डर में भी खिलाया जा सकता है, लेकिन इस टीम के पास ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ओपनर्स हैं, टॉप ऑर्डर के खिलाड़ी हैं, सो उस केस में कोडी हॉर्न जो है वो लोअर ऑर्डर में ही खेलेंगे, सो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक बन जाएंगे, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की रहेंगे। केविन अब्राहम की बात करें, अच्छा ऑलराउंडर है, यहाँ पर आपको लोअर ऑर्डर में हिटिंग करके देगा और अपनी स्पिन से विकेट निकाल लेते हैं, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे इस टीम के लिए। अब बैटिंग भी आ, आ जाती है most of the time, plus आपको ओवर अपने करके देते हैं, सो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। डेंजिल हॉइट की बात करें, सो ये खिलाड़ी ऐसा है, आप देखोगे कि इनकी बॉलिंग इतनी खास नहीं है, लेकिन ना विकेट्स निकाल लेते हैं और एंड में आ जाते हैं बॉलिंग करने और एक एक ओवर में दो दो विकेट निकाल जाते हैं। लास्ट सीजन में इनका ऐसा ही रहा था, सो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, क्योंकि हमें तो ये नहीं देखना कि बॉलिंग उनकी कैसी है, लेकिन ये विकेट्स निकाल लेते हैं, उस वजह से ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। और मोस्टली इनका जो ओवर आता है ना, वो लास्ट ओवर कई बार दे देती है टीम इनको, सो ये आपके लिए एक अच्छे पिक बन जाते हैं। इस टीम का मेन बॉलर की बात करें सो स्ट्रॉ है, सो काफ़ी अच्छा बॉलर है, डेथ में बॉलिंग करते हैं और विकेट्स निकाल लेते हैं। ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस रहने वाली है। ब्रैक्सिन ब्राउन की बात करें सो डिसेंट पिक आपके लिए रहती है, कई बार इनके ओवर्स जो है वो कट जाते हैं, लेकिन इस टीम में मुझे लगता है कि इनको ओवर दो ओवर अपने मिलने चाहिए, सो आपके लिए डिसेंट पिक ये बन जाएंगी। वाइली की बात करें सो ये स्टार्टिंग के ओवर्स डाल जाते हैं, सो कई बार ये विकेट जब लेते हैं तो दो से तीन विकेट लेते हैं, अदरवाइज इनके ओवर्स जो है आसानी से निकल जाते हैं। ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी चॉइस बन जाएंगे। इनके डेथ बॉलिंग की बात करें सो यहाँ पर स्ट्रॉ है जो मेन डेथ बॉलर है, प्लस यहाँ पर हॉइट और ब्रेक्सी ब्राउन डिपेंडिंग कि किसका कैसा ओवर गया है उस हिसाब से रहेगा, स्ट्रॉ तो करेंगे ही। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें सो इनका टॉप ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, सो हुपर, केटो, शैलो, शैम ब्राउन, केविन अब्राहम और स्ट्रो जो है इस टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अगर आप ये प्लेयर कवर कर लेते हो सो काफ़ी हद तक ये टीम आपकी कवर हो जाती है। बात करते हैं बोटेनिकल गार्डन रेंजर्स की, सो यहाँ पर सेलवान ब्राउन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे आंद्रे फ्लेचर के साथ। सेलवान ब्राउन की बात करें तो ये एक ऐसा खिलाड़ी है जो हर बॉल पे छक्का लगाने की ट्राई करता है, सो कभी जब सक्सेसफुल हो जाता है सो बहुत पिटाई करता है और जब वरना ये जल्दी ही आउट हो जाता है। आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, लेकिन रिस्की प्लेयर ये हमेशा रहते हैं। स्मॉल लीग में भी ट्राई कर, कर सकते हो, रिस्क रहेगा, लेकिन ये चल जाते हैं ना, तो ये ऐसा खिलाड़ी है दस बॉल पे तीस रन बना गया, ठीक है, क्योंकि हर बॉल पे छक्का मारने की ये ट्राई करता है और उसमें भी कभी कभी ये विकेट पहली बॉल पे भी दे जाता है।
और बात करते हैं एंड्रे फ्लेचर की। सो यार Fletcher one of the best player है इस टूर्नामेंट का, आपको ओपनिंग करके देंगे और यहाँ पर टी टेन में बॉलिंग भी कर जाते हैं। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस यहाँ पर फ्लेचर भी रहने वाली है स्मॉल लीग में। यहाँ पर वन डाउन when Harper आ सकते हैं जो विकेट कीपिंग भी करने चाहिए। वैसे सालवान ब्राउन भी विकेट कीपिंग कर लेते हैं, लेकिन हार्पर खेल रहे हैं, सो मुझे लगता है हार्पर विकेट कीपिंग यहाँ पर करेंगे। सो वन डाउन या इवन टू डाउन तक ये बैटिंग करेंगे और डिसेंट पिक रहेगी आपके लिए। इनिंग्स बनाकर खेल लेते हैं, प्लस आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट्स दे सकते हैं। कैटॉय की बात करें सो यहाँ पर अच्छा ऑलराउंडर है जो बैटिंग सेक्शन में गिवन है, आपको वन डाउन से टू डाउन आपको बैटिंग करके दे सकता है, प्लस एक से दो ओवर आपको करके दे देगा। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर टीम के लिए बन जाते हैं। एलेक्स सैमुअल्स की बात करें, कुछ सीजन में इन्होंने ओपन भी करी है, ले, आ, लेकिन यहाँ पर इस सीजन मुझे लगता है लोअर ऑर्डर में ही बैटिंग करेंगे। प्लेयर काफी अच्छा है, लेकिन इस टीम में क्योंकि इतना चांस नहीं मिलेगा मुझे ऐसा लगता है बैटिंग से, सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं डेनवर की। सो यार ये खिलाड़ी अच्छा है, आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग करके देगा, प्लस आपको ओवर करके देता है। सिमिलर है इनका रोल जो केविन अब्राहम की जगह की तरह यहाँ पर ये एक अच्छा ऑलराउंडर आपके लिए बन जाता है ग्रैंड लीग के लिए। ये भी आप अपनी टीम में रख सकते हो, स्मॉल लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। टी जॉन पॉप की बात करें सो थोड़ी बहुत बॉलिंग थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। कभी कभी लास्ट सीजन में इनको बैटिंग से ही प्रमोशन मिल जाता था और जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर लेते थे। सो ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में रिस्की रह जाएगा क्योंकि बैटिंग बॉलिंग किसी किसी मैच में दोनों ही नहीं मिलेगी और किसी किसी मैच में दोनों भी मिल सकती हैं। सो यहां पर रिस्की पिक हमेशा रहते हैं। कैजरिक विलियम्स एक और इंपॉर्टेंट खिलाड़ी जो स्मॉल लीग में आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, वेस्ट इंडीज का फास्ट बॉलर रहा है, वेस्ट इंडीज के लिए खेले हुए हैं और यहां पर टी टेन में ऑलराउंडर है। यहां पर यहां पर बैटिंग भी कर लेते हैं, अच्छी शॉट्स लगाते हैं, प्लस आपको ये बॉलिंग करके देंगे, डेथ में बॉलिंग करके देंगे। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहती है स्मॉल लीग के लिए। लैरी एडवर्ड्स काफी कम सिलेक्शन है, लेकिन ये बॉलर अच्छा है, आपको विकेट निकाल के दे सकता है। सो ये इनका सिलेक्शन कम है, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए बन सकते हैं और ट्रम्प कार्ड पिक साबित इस मैच में हो सकती है। किमाली विलियम्स की बात करें सो अच्छा पेस बॉलर है, स्टार्टिंग में ओवर करता है एक और एक ओवर अगर दूसरा अच्छा गया हो तभी कर देंगे, अदरवाइज एक ओवर डेथ के लिए इनके लिए बचाया जाता है और डिसेंट प्लेयर हैं, आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हैं। राजीन ब्राउनी की बात करें सो ये ब्राउन जो है ये आपको डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं। बॉलिंग इनकी भी कोई खास नहीं है, लेकिन ये क्योंकि डेथ में करते हैं सो ये विकेट्स निकाल लेते हैं यहाँ पर। सो इस चीज़ का ध्यान रखना है और यहाँ पर पॉइंट्स मिल जाते हैं मोस्ट ऑफ the time. ये आप देखना एक से दो विकेट इन्हें मिल जाते हैं most of the time. So उस हिसाब से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें सो यहाँ पर कैजरिक विलियम होंगे और राजीन ब्राउन और किमाली विलियम्स, जिसका भी ओवर अच्छा गया है उसको मिलेगा, कैजरिक विलियम्स तो होंगे ही। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहाँ पर आंद्रे फ्लेचर हैं, कैटॉय हैं, डेम्बर हैं, यहाँ पर कैजरिक विलियम्स और लैरी एडवर्ड्स जो है टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। Small league captain vice captain की बात कर लेते हैं सो यहाँ पर फ्लेचर और हुपर और कैजरिक विलियम्स ये कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे। कुछ अलग ट्राई करना है सो केटो को भी आप बना सकते हैं। ग्रैंड लीग की बात करें सो यहाँ पर स्ट्रॉ और केटो काफी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, आप इब्राहिम को भी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ।
सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन ऑप्शन है, शैलो हैं, ब्राउन है और हार्पर हैं। सेलवान ब्राउन की बात करें सो यार ये काफ़ी अच्छा प्लेयर है, हिटर है, लेकिन रिस्क रहेगा, आते भी आउट हो सकता है और चौके छक्के भी लगा सकता है। आ, शैलो है जो आपको मोस्ट ऑफ the time आपको अच्छा करके दे ही देते हैं, एक अच्छी इनिंग बिल्ड करते हैं। और वेन हार्पर हैं जो वन से टू डाउन आपको बैटिंग करके दे देंगे, प्लस आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट्स दे सकते हैं। सो अभी के लिए और तीनों ही अच्छे हैं, आप तीनों में से किसी को भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर शैलो के साथ गया हूँ अभी के लिए। आप बैटिंग सेक्शन में बात करते हैं सो यहाँ पर मैं केटो और यहाँ पर मैं फ्लेचर दोनों को लेने वाला हूँ। दोनों ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं टीम के लिए। आप बात करते हैं यहाँ पर ब्राउन और केटॉय, आप इनमें से दोनों को भी ट्राई कर सकते हो या किसी एक को ट्राई कर सकते हो। मैंने अभी के लिए केटॉय को लिया है। अगर शैम ब्राउन ओपन करते हैं सो आपको मैं टेलीग्राम पर अपडेट दूंगा, तो टेलीग्राम पर जुड़ जाना। सो उस केस में हम शैम ब्राउन को भी ट्राई कर सकते हैं। सैम्यूल है, वेरिकन है और हॉर्न है, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर मैंने आ, आसिफ ऊपर मेरी पहली चॉइस रहेगी। अब्राहम को भी मैं लेकर जा रहा हूं यहाँ पर, डेनवर को। यहाँ पर आप हॉइट और यहाँ पर ब्राउन में से आप किसी एक को ले सकते हैं। मैंने अभी के लिए हॉइट को ले लिया है। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं तो यहाँ पर जो दो प्लेयर मेरे पास होंगे ही होंगे वो हैं विलियम्स और स्ट्रॉ, दोनों ही काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं। अब हमारे पास एक ऑप्शन बच जाता है, सो उसके लिए हमारे पास ऑप्शन है किमाली विलियम्स है, ब्राउन ब्रदर्स हैं दोनों, ब्रेक्सी और राजीन ब्राउन, वाइली हैं और लैरी एडवर्ड्स हैं। मैंने यहाँ पर लैरी एडवर्ड्स के साथ गया हूँ। यहाँ पर आप चाहें तो रेक्सी ब्राउन या इवन किमाली विलियम्स के साथ भी जा सकते हैं। सो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है, आप इसमें एक से दो चेंजेस हो सकते हैं। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो मैंने कैप्टन जो है इस मैच में फ्लेचर को कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है आसिफ हुपर को किया है। आप रिवर्स भी कर सकते हैं। इवन यहाँ पर केजरिक विलियम्स भी एक अच्छे ऑप्शन है और केटो को भी आप ट्राई कर सकते हैं। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड लीग की टीम्स की बात कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको Fan2Play ऐप की टीम दिखा देता हूं, क्योंकि इस मैच में कोई खास क्रेडिट इशू नहीं आएगा। सो यहाँ पर मैं सेम टीम के साथ यहाँ पर भी जा रहा हूँ। इसका जो यहाँ पर काफ़ी कम एंट्री फीस है, सो आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लो। आईपीएल आ रहा है, सो काफ़ी अच्छे ऑफर्स यहाँ पर आने वाले हैं। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो यहाँ पर ये मेरी ग्रैंड लीग टीम नंबर वन है। इसमें मैंने सेलवान ब्राउन को रखा है विकेट कीपिंग में, केटो को मैंने कैप्टन बनाया है, यहाँ पर मैंने शैम ब्राउन को भी रखा है और रक्सीन ब्राउन को भी मैंने अपनी टीम में रखा है। ग्रैंड लीग टीम नंबर टू जो है, मैंने इसमें स्ट्रॉ को कैप्टन रखा है, बॉलर्स के साथ गया हूँ, छह बॉलर्स के साथ, और केजरिक विलियम्स को मैंने वाइस कैप्टन किया है। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि vincy premier league में ग्रैंड लीग आप बिल्कुल खेले, मैं खुद यहाँ पर mega grand league Vincy Premier League में जीत चुका हूँ। सो आपने क्या करना है, अगर आप मल्टीपल टीम्स लगाते हो सो बेस्ट जो ऑप्शन आपके लिए रहता है, आप यहाँ पर टी टेन मैचेस में ना सेम कैप्टन बनाओ मोस्ट ऑफ द टीम्स में, और आप जो है बाकी प्लेयर्स एक से दो प्लेयर, एक से दो प्लेयर आप रोटेट कर सकते हो। सो ये बेस्ट जो है टेक्निक रहती है टी टेन की, सो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। और जो स्मॉल लीग की टीम ये रहेगी, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है, पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। Thank you guys.